बच्चों तो कैसे हो आप लोग? यहाँ पर फाइनली class 9th की गणित का चैप्टर फर्स्ट यहाँ पर मैं कंप्लीट करवाने वाला हूँ। बिल्कुल बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि सर class 9th का चैप्टर हमारा कंप्लीट करवा दो, मैथ्स का कंप्लीट करवा दो, चैप्टर फर्स्ट यहाँ पर कंप्लीट करवा दो। तो मैं लेके आ गया हूँ त्रैमासिक परीक्षा 2022-23 में जो क्वेश्चन आने वाले कक्षा नौवीं वालों के लिए गणित के, वही क्वेश्चन मैं यहाँ पर सोल्व करवाने वाला हूँ। और ये क्वेश्चन करने के बाद मैं गारंटी बोल रहा हूँ चैप्टर फर्स्ट का यहाँ पर पूरा खेल खत्म होने वाला है बच्चों, ठीक है। आप गणित का डर यहाँ पर खत्म करने वाला हूँ बच्चों आपका। यहाँ पर अति महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर में साथ में आपको प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। यहाँ पर आपको प्रैक्टिकली सॉल्व करवाने वाला हूँ बच्चों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पर मैंने ब्रिज कोर्स ऐड नहीं किया बच्चों, मैं ब्रिज कोर्स का अलग से वीडियो बना दूंगा जिसमें से आपका 100% आएगा, ठीक है बच्चों। तो आइए शुरू करते हैं चैप्टर फर्स्ट संख्या पद्धति, ठीक है। इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम सॉल्व करने वाले बच्चों। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, देखो तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या ज्ञात करनी है बच्चों। ये वाला क्वेश्चन लिख के दे देता हूं, हंड्रेड परसेंट आपका त्रैमासिक परीक्षा में आएगा बच्चों। class 9th वालों लिख लो इस क्वेश्चन को, ठीक है। कितनी ज्ञात करनी है, तीन और चार के बीच में कितनी संख्या ज्ञात करनी है, छह संख्या ज्ञात करनी है। तो छह से बढ़ा के हमें एक लेना है, तो छह से बढ़ा के एक लेंगे तो कितना हो जाएगा बच्चों, सात, ठीक है, सात। अब इस सात का हम क्या करेंगे बच्चों, तीन और चार में हम इसका गुणा करेंगे बच्चों। कैसे, देखो यहां पर तीन और इसके बट्टे में कुछ नहीं तो एक लिख दो, ठीक है। ये हो जाएगा गुणा सात और इसका भी गुणा सात, यानी कि ऊपर नीचे हमें सात का गुणा करना है, ठीक है। एक ये हो गया आपका, ठीक है। दूसरा क्या है, चार है आपका, इसके बट्टे में भी कुछ नहीं तो एक लिख दो बच्चों। तो इसका भी गुणा हमें ऊपर भी करना है सात में और नीचे भी सात का करना है, ठीक है। कोई भी संख्या दे रखी हो, कितनी ज्ञात करनी है, उससे एक बढ़ा के उसका गुणा हमें ऊपर नीचे कर देना है बच्चों, तो आपका सवाल आसानी से सोल्व हो जाएगा। देखो सात त्रिया इक्कीस और सात एकम सात, यहां पर क्या प्राप्त हुआ, सात चौक अट्ठाईस और सात एकम सात, ठीक है। तो हमें इक्कीस बट्टा सात और अट्ठाईस बट्टा सात के बीच की संख्या हमें यहाँ पर ज्ञात करनी है, आराम से ज्ञात हो जाएगी। देखो यहाँ पर लिख देंगे इक्कीस बट्टा सात के बाद क्या हो जाएगा बच्चों, बाईस बट्टा सात, तेईस बट्टा सात, चौबीस बट्टा सात, पच्चीस बट्टा सात, छब्बीस बट्टा सात और आपकी सत्ताईस बट्टा सात, और यहाँ पर आपकी आई थी अट्ठाईस बट्टा सात। इन दोनों के बीच की संख्या हमें यहाँ पर मिल गई बच्चों। कितनी संख्या ज्ञात करनी थी बच्चों हमें, छह संख्या। देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छह ही संख्या हमें यहाँ पर ज्ञात कर ली बच्चों। तो यही आपके फाइनल आंसर है बच्चों।
ठीक है, इक्कीस बट्टा सात और अट्ठाईस बट्टा सात के बीच की संख्या हमें मिल गई। तो हम ऐसे लिख सकते हैं तीन और चार के बीच में छह परिमेय संख्या क्या होगी बच्चों, यहाँ से लिख देना है बाईस बट्टा सात, तेईस बट्टा सात, चौबीस बट्टा सात, पच्चीस बट्टा सात, छब्बीस बट्टा सात और सत्ताईस बट्टा सात। ठीक है, यही आपका फाइनल आंसर है बच्चों। आई होप कि आपको क्वेश्चन बहुत ही अच्छा लगा होगा और बहुत मजा आया होगा और समझ में भी आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। देखो ये बहुत ही आसान है। देखो तीन बट्टा पाँच और चार बट्टा पाँच के बीच में पांच परिमेय संख्या ज्ञात करनी है। मैंने क्या बोला, जितनी ज्ञात करनी उससे एक बढ़ा के लिखना है। ठीक है, हल कर लेना है आपको यहाँ से। तो पांच ज्ञात करनी, पांच से एक बढ़ा के लिखोगे तो पांच ने एक हो जाएगा आपका छः बच्चों। तो छः का हमें क्या करना है, इन संख्या में ऊपर भी गुणा करना है और नीचे भी करना है। क्या संख्या है आपके पास, तीन बट्टा पाँच है, तो इसका गुणा हम छः से ऊपर भी करेंगे और नीचे भी करेंगे। एक ये हो गया आपका। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आ रहा है, छः बारह छः त्रि अठारह और छः पाँच तीस। एक ये हमें प्राप्त होगी बच्चों। दूसरी क्या आती बच्चों, चार बट्टा पाँच। अब इसका गुणा भी हम छः से करेंगे, ऊपर भी करेंगे नीचे भी करेंगे, क्या संख्या प्राप्त होगी, देखो छः चौक चौबीस और छः पाँच जो तीस। अब अट्ठारह बट्टा तीस और चौबीस बट्टा तीस के बीच की संख्या ही तो हमारा आंसर है बच्चों। तो अट्ठारह के बाद क्या आएगा, उन्नीस बट्टा तीस, बीस बट्टा तीस, इक्कीस बट्टा तीस, बाईस बट्टा तीस और तेईस बट्टा तीस। कितनी संख्या ज्ञात करनी थी बच्चों, पांच। देखो एक दो तीन चार पाँच, पांचों संख्या हमें यहाँ पर मिल गई बच्चों। यही आपका फाइनल आंसर है बच्चों। बहुत ही इजी था बच्चों। आई होप कि आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर समझ में नहीं आया तो मुझे डाउट अपने कमेंट बॉक्स में जरूर बताया करो। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, निम्न भिन्नों को दशमलव प्रसार में लिखिए और प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है यहाँ पर हमें बताना है बच्चों। भिन्न आपको दे रखी है, सबसे पहले हम इनमें भाग करेंगे बच्चों। देखो पहला क्वेश्चन हल करते हैं बच्चों। ठीक है, पहला क्या है आपका, छत्तीस बट्टा सौ, यानी छत्तीस का भाग किससे देना है, सौ से देना है। देखो बच्चों भाग नहीं जाएगा, उसका क्या करेंगे, यहाँ पर लगाएंगे शून्य और यहाँ दशमलव। अब भाग कितनी बार जाएगा बच्चों, तीन बार जाएगा, और कितना आएगा बच्चों, तीन सौ। ठीक है, कितना बचा बच्चों यहाँ पर, साठ। ठीक है, फिर भाग नहीं जाएगा उसकी क्या लगाएंगे, शून्य। कितनी बार जाएगा बच्चों, अब जल्दी से बता दो, छह बार चला चला जाएगा पूरा पूरा। ठीक है, तो हमें यहाँ पर क्या प्राप्त हो गया, जीरो जीरो प्राप्त हो गया। तो हमें जब जीरो प्राप्त हो जाए किसी भी भिन्न में तो वो दशमलव प्रसार उसका क्या होता है बच्चों, शांत होता है। तो इसका हम लिख सकते हैं, इसका दशमलव प्रसार यहाँ पर लिखेंगे, दशमलव प्रसार तो है इसका पॉइंट छत्तीस, ठीक है। और प्रकार कौन सा है? और प्रकार है इसका बच्चों कौन सा होगा? शांत होगा, क्योंकि यह बिल्कुल शांत हो गया है, संख्या नहीं बची है, जीरो आ गया तो बिल्कुल शांत इसका दशमलव प्रसार होगा। शांत कब आता है? जब भाग पूरा पूरा चला जाता है और शून्य आ जाती, तब हमें शांत दशमलव प्रसार यहाँ पर मिलता है बच्चों, ठीक है। और दशमलव प्रसार में हम क्या लिखेंगे? जो भी आपका ये भागफल आएगा वो हमें यहाँ पर लिख देना है, ठीक है। ये हो गया आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? एक बट्टा ग्यारह है, वो भी कर लेते हैं बच्चों, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपका, अब देखो एक का भाग ग्यारह से देना, अब भाग नहीं जा रहा, फिर क्या करेंगे? यहाँ पर दशमलव और यहाँ पर शून्य। अब फिर भी भाग नहीं जा रहा है, यहाँ पर शून्य लग जाएगा, फिर यहाँ पर शून्य। अब कितनी बार जाएगा? ग्यारह नम निन्यानवे, कितना बच्चा बच्चों? एक। फिर भाग नहीं जा रहा उसकी शून्य, अब फिर भाग नहीं जा रहा उसकी यहाँ पर शून्य लगाएंगे, फिर यहाँ पर शून्य लग जाएगा, फिर निन्यानवे, फिर एक। उसी प्रकार से आपका ये चलता जाएगा, ठीक है बच्चों। उसी प्रकार से ये निरंतर चलता जाएगा और एक आपका बचता जाएगा, ठीक है। तो इसका दशमलव प्रसार क्या होगा बच्चों? दशमलव प्रसार हो जाएगा पॉइंट जीरो नाइन जीरो की यहाँ पर बार लगा दो। बार का मतलब होता है डैश डैश, यानी कि अनंत तक जा रहा है बच्चों। हर बार यही संख्या हमें प्राप्त होगी बच्चों। और इसका प्रकार कौन सा होगा? अनावसानी आवृत्ति। अनावसानी आवृत्ति, पुनरावृत्ति हो रही है, बिल्कुल आवृत्ति, ठीक है, पुनः आवृत्ति, ठीक है। बार बार यही संख्या आएगी, एक बचेगा आपका, तो बिल्कुल पुनः आवृत्ति हो रही इसकी, ठीक है। ये हो गया आपका दशमलव प्रसार। नेक्स्ट कौन सा है? चार सहित एक बटा आठ, तीसरा क्वेश्चन। जो भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में बताते जाना, ठीक है बच्चों। चार सहित एक बटा आठ, पहले इसको सरल भिन्न में बदलेंगे तो आठ चौक बत्तीस ने एक तैंतीस, तैंतीस बटा आठ ये संख्या है, ठीक है। भाग देते हैं, अब देखो यहाँ से भाग देंगे बच्चों, ठीक है, तो ये हो जाएगा तैंतीस और आठ, तो आठ चौक बत्तीस, चार बार गया, ठीक है, कितना बचा? एक, भाग नहीं गया उसकी शून्य, यहाँ पर लग जाएगा आपका दशमलव, ठीक है। फिर आठ एकम आठ, कितना बचा? दो, फिर भागने की उसकी शून्य, आठ दुआ सोलह, कितना बचा? चार, भागने की उसकी शून्य, और आठों पाँचों चालीस, ये भाग पूरा पूरा चला गया बच्चों। तो कौन सा दशमलव प्रसार है बता दो मुझे। दशमलव प्रसार क्या निकल के आया बच्चों, 4.125। और इसका प्रकार कौन सा है बच्चों, जीरो प्राप्त हो गया, इसका मतलब समझ गए होंगे आप कौन सा है, शांत है बिल्कुल। ठीक है बच्चों, ऐसे ही क्वेश्चन आपको करने हैं, एग्जाम में आए तो भाग दे देना है, और जब शून्य प्राप्त हो जाए तो उसका दशमलव प्रकार हमें शांत लिख देना है बच्चों। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्न व्यंजनों को सरल कीजिए बच्चों। बिल्कुल सरल में बदलना है और बिल्कुल सरल है बच्चों। पहला क्वेश्चन करते हैं बच्चों, देखो तीन प्लस रूट में तीन, फिर दो प्लस रूट में दो। ठीक है, इस प्रकार का जब क्वेश्चन हो तो आपको क्या करना है, गुणा करना है। बीच में क्या लग रहा है, गुणा, यानी कि इस तीन का गुणा पहले इस पूरी संख्या में करेंगे, फिर इस तीन का इसमें। देखो करते हैं, यहाँ पर लिखेंगे हल, इस तीन का गुणा इस दो में करेंगे तो तीन दुआ कितना हो जाएगा बच्चों, छः। ठीक है, बीच में प्लस है तो प्लस लगा दो। इस तीन का फिर रूट दो में करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन रूट दो ही आ जाएगा आपका। फिर प्लस इस तीन का फिर इस दो में करेंगे तो संख्या बाहर ले लो और रूट वाली पीछे ले लो। ठीक है, क्लियर। फिर प्लस इस रूट का इस रूट में करेंगे तो कितना हो जाएगा, रूट में रूट में हो जाएगा तो छः, रूट छः आपका हो जाएगा बच्चों यहाँ पर। तो यही आपका क्या है बच्चों, फाइनल आंसर है बच्चों। एक बार वो समझा देता हूँ। देखो इस तीन का गुणा हमने दो में किया, कितना आया, छः आया, फिर बीच का प्लस, फिर इस तीन का गुणा हमने क्या किया, इस दो में किया तो तीन और रूट दो ऐसा कैसा निकल के आ गया बाहर, फिर प्लस, ठीक है, इस तीन का इसमें किया तो दो ऐसा कैसे ही और तीन भी ऐसा कैसे ही, क्योंकि रूट और संख्या वाली गुणा नहीं होता आपस में, तो ऐसे ही गुणे में आ जाती बच्चों को। ठीक है, फिर प्लस देखो रूट रूट में तो गुणा हो जाता है, तो तीन दुआ छः, ये छः रूट में आ गया आपका, ये हो गया आपका फाइनल आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। देखो ये वाला क्वेश्चन है बहुत ईजी है, तो फाइव प्लस रूट दो और इसका होल स्क्वायर। तो यहाँ पर एक फॉर्मूला आपको याद आ रहा होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ठीक है, इसी प्रकार से है, तो इसका मतलब क्या हो जाता है, A square plus two A B plus B square. ठीक है, यही होता है। देखो हल करते हैं इसको। ठीक है, तो ए क्या आपके पास पाँच, यानी कि ए का स्क्वायर यानी कि पाँच का स्क्वायर, फिर बीच में plus two as as it is, A क्या है आपका फिर पाँच और बी क्या है आपका रूट दो, फिर प्लस बी स्क्वायर, बी क्या है आपके पास रूट दो, इसका स्क्वायर। ठीक है, अब इसको हल करेंगे बच्चों, बहुत मजा आएगा। देखो पाँच का पाँच में होगा तो पच्चीस, प्लस, अब देखो पाँच दुआ दस, दस और रूट दो एज इट इज प्लस, देखो रूट का गुणा रूट में होता तो वही संख्या बाहर निकल के आ जाती थी, यहाँ पे आ जाएगा बच्चों आपका दो, ठीक है। यही आपका क्या है बच्चों, फाइनल आंसर है बच्चों। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ फॉर्मूला का यहाँ पर यूज़ किया, इस वाले फॉर्मूले को आपको याद रखना है, ठीक है, इस वाले को। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, बहुत मजा आने वाला है इस क्वेश्चन में भी। हरों का परिमेयकरण करना है, बहुत ईजी है। पहला क्वेश्चन करते हैं बच्चों, हल करते हैं बच्चों। पहला क्वेश्चन क्या है, एक बट्टा रूट सात। देखो जब हरों का परिमेयकरण करते हैं ना, तो जो हर वाली संख्या होती है उसका गुणा ऊपर भी हो जाता है और नीचे भी हो जाता है। तो रूट सात का यहाँ पर भी होगा और यहाँ पर भी हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या आएगा, रूट सात का एक में गुणा करेंगे तो रूट सात, और रूट सात का गुणा रूट सात में होता है। जब इक्वल संख्या हो, जब संख्या समान हो रूट में हो, तो वही संख्या आपस में गुणा होती तो एक संख्या बाहर निकल के आ जाती है बिना रूट की, ये वाली। यही क्या है इसका फाइनल आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देखो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये पहला था आपका, अब दूसरा क्वेश्चन क्या है क्वेश्चन, एक रूट सात और रूट छः, ठीक है। अब इसका गुणा हमें ऊपर भी करना है और नीचे भी करना है, तो ये साइन चेंज हो जाएगा बच्चों, तो ये हो जाएगा प्लस में रूट सात प्लस रूट छः, और इसके बट्टे में भी हो जाएगा रूट सात प्लस रूट छः, ठीक है। हर का हर का जब हम परिमेयकरण करते हैं तो जो साइन होता है बच्चों वो चेंज हो जाता है, ठीक है। तो आइए इसको हल कर लेते हैं। देखो रूट सात प्लस रूट छः का गुणा एक में होगा तो वही संख्या आ जाएगी, यानी कि रूट छः प्लस सॉरी रूट सात प्लस रूट छः। अब देखो यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, रूट सात और रूट सात आपस में गुणा होगा तो क्या हो जाएगा बच्चों, वही संख्या निकल के आ जाएगी, मैंने फिर बताया। अब यहाँ पर माइनस, यहाँ पर प्लस, तो माइनस प्लस आपस में क्या होता है बच्चों, माइनस। रूट छः का रूट छः में होगा तो रूट छः निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो फाइनल आंसर निकल के आएगा बच्चों, रूट सात प्लस रूट छः और यहाँ पर एक बच जाएगा। तो यही क्या है आपका बच्चों, फाइनल आंसर है, यही आपका फाइनल आंसर है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्या है क्वेश्चन, एक बटा रूट सात माइनस दो, रूट सात माइनस दो, इसका करेंगे हर में परिमेयकरण, तो ये हो जाएगा रूट सात प्लस दो। देखो साइन चेंज हो गया, यहाँ माइनस था यहाँ प्लस हो गया, प्लस दो, ठीक है। तो देखो ऊपर का एक में होगा तो वही संख्या आ जाएगी, प्लस दो। अब यहाँ पर देखना रूट सात रूट सात का होगा तो सात माइनस प्लस हो जाएगा माइनस, और दो का गुणा दो में होगा तो चार, ठीक है बच्चों। और आपका जो फाइनल आंसर निकल के आएगा यहाँ पर रूट सात प्लस दो, और यहाँ पर निकल के आ जाएगा आपका तीन, ठीक है। सात में से चार गए तो तीन, यही आपका फाइनल आंसर है, ठीक है बच्चों। आई होप कि आपको समझ में आएगा। जो भी डाउट हो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्न के मान ज्ञात कीजिए। क्या है? चौंसठ की घात एक बटा दो, बत्तीस की घात दो बटा पाँच और एक सौ पच्चीस की घात एक बटा पाँच। ऐसे क्वेश्चन जब आ जाए बच्चों तो सबसे पहले आपको इनका एलसीएम निकालेंगे हम, इसके गुणनखंड निकालेंगे बच्चों। तो सबसे पहले हम चौंसठ वाला सोल्व करेंगे बच्चों, दो से देंगे दो त्रिया छः, ठीक है, और दो दो चार कितना आया बत्तीस, फिर दो से देंगे सोलह बार जाएगा, फिर आठ बार जाएगा, दो से देंगे फिर चार बार जाएगा, और दो से देंगे दो बार, और दो से देंगे एक बार। आई होप कि आपको एलसीएम आता होगा बच्चों, ठीक है। अब गुणनफल कितना निकल के आया, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो, एक दो तीन चार पाँच छः हो गया। तो इस दो को हम बच्चों ऐसे लिख सकते हैं, दो की पावर छः लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं बच्चों, बिल्कुल, ठीक है। तो चौंसठ को हमने कैसे लिखा बच्चों, दो की पावर छः, ठीक है, और चौंसठ की पावर क्या थी यहाँ पर, एक बट्टा दो, ठीक है। तो आपस में इनका गुणा होगा एक बट्टा दो, ये हो जाएगा आपका दो एकम दो और दो त्रिया छः। तो यहाँ पर दो की जो पावर बची है बच्चों, दो की पावर तीन, तो दो की पावर तीन का मान कितना होता है, दो गुणित दो गुणित दो होता है, यानी कि दो दो चार, चार दूना आठ। तो आपका फाइनल जो आंसर होगा बच्चों वो होगा आपका आठ, ठीक है। कुछ भी नहीं किया, चौंसठ को हमने पहले तोड़ा है बच्चों, ठीक है, और हमारे पास गुणनखंड निकल क्या है, दो की पावर छः, यानी कि दो दो कितनी बार आए, छः बार आए, तो हमने दो की पावर छः लिख दी। और हमारे पास ऑलरेडी एक और घात थी, उसका आपस में गुणा किया और यहाँ से दो से हमने काट दिया छः को तीन बार, तो दो की पावर कितनी बची, तीन, ठीक है। तो दो की पावर तीन का मान कितना होता है, दो गुणित दो गुणित दो, तो इन आपस में इनका गुणा हुआ बच्चों, तो आठ हमारे पास आंसर आ चुका है। तो यही हमारे पास फाइनल आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, बत्तीस, ठीक है। तो पहले बत्तीस का हम एलसीएम ले लेते हैं बच्चों, यहाँ से ले लेते बत्तीस का एलसीएम। बत्तीस का दो से देंगे कितनी बार जाएगा, सोलह बार, फिर दो से देंगे आठ बार, फिर दो से चार बार, फिर दो से दो बार और फिर दो से एक बार, ठीक है। अब हम बत्तीस को कैसे लिख सकते हैं बच्चों, बत्तीस को हम लिख सकते हैं दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो गुणित दो, यानी कि दो की पावर कितनी है बच्चों यहाँ पर, पाँच, कितनी, दो की पावर कितनी हो गई, पाँच। बत्तीस को हम कैसे लिख सकते हैं, दो की पावर पाँच लिख सकते हैं, बिल्कुल। और यहाँ पर बत्तीस की पावर कितनी थी, दो बट्टा पाँच, तो फिर इनका गुणा हो जाएगा दो बट्टा पाँच। अब देखो पाँच से पाँच कैंसिल, अब दो की पावर कितनी बची, दो, दो की पावर दो बची, यानी कि दो गुणित दो, तो कितना मान होता है, दो दो चार। तो यही आपका क्या है, फाइनल आंसर है बच्चों, चार आपका फाइनल आंसर है। लास्ट क्वेश्चन क्या बचा है, 125। पहले 125 के हम एलसीएम निकाल लेते हैं बच्चों, यहाँ पर निकाल लेता हूँ 125 का एलसीएम। ठीक है, देखो 125 का एलसीएम हमारे पाँच से जाएगा, देखो पाँच दुआ दस, कितना बचा दो, पाँचों पच्चों पच्चीस, फिर पाँच से जाएगा, पाँचों पाँचों पच्चीस, फिर पाँच से जाएगा पाँच एकम पाँच। ठीक है, तो यहाँ पर हम 125 को क्या लिख सकते हैं, पाँच गुणित पाँच गुणित पाँच, यानी कि पाँच की पावर कितनी लगानी, एक दो तीन, ये हो गया तीन। अब यहाँ पर क्या है, एक बट्टा तीन ऑलरेडी पावर है, तो यहाँ पर एक बट्टा तीन हो जाएगा, तो तीन से तीन कैंसिल, तो पाँच की पावर क्या बची, एक, यानी कि पाँच। यही आपका फाइनल आंसर है बच्चों। ठीक है, आई होप कि बहुत मज़ा आया होगा इन क्वेश्चन में आपको, और समझ में भी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपको आ गया होगा बच्चों। और जो भी डाउट हो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना बच्चों। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, ये भी बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है। देखो सरल कीजिए, पहला क्वेश्चन हल करते हैं बच्चों। ठीक है, क्या है, दो और इसकी पावर है दो बट्टा तीन, फिर दो और इसकी पावर है एक बट्टा पाँच। ठीक है बच्चों, देखो जब आधार समान हो गुणे में तो घातें क्या होती है, आपस में जुड़ जाती है। ठीक है, तो आधार हो जाएगा आपका दो और घातें आपस में जुड़ जाएगी तो हो जाएगी दो बट्टा तीन प्लस एक बट्टा पाँच। ठीक है, अब इसको हल कर लेते हैं घातों को। तो देखो नीचे का गुणा नीचे कर लेंगे तो हो जाएगा आपका नीचे पंद्रह, क्योंकि पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, और क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो पाँच दुआ दस, फिर बीच में प्लस और तीन एकम तीन, तो आपका जो फाइनल आंसर निकल के आया क्या बच्चों, दो की पावर कितनी आएगी, तेरह बट्टा पंद्रह। यही आपका क्या बच्चों, फाइनल आंसर है बच्चों। ठीक है, आपको सिर्फ ये याद रखना है, जब गुणे में आधार समान हो तो घातें क्या होती, जुड़ती है, और आधार असमान हो तो घातें माइनस हो जाती है, बस इतना ही ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्या है क्वेश्चन आपके पास, क्वेश्चन नंबर सेकंड है आपके पास सात एक बट्टा दो आठ एक बट्टा दो। अब देखो मैं इसी की बात कर रहा हूँ बच्चों, ठीक है, तो इनका तो आपस में गुणा हो जाएगा, देखो आधार समान नहीं है तो इनका गुणा हो जाएगा सात आठ छप्पन, तो ये हो जाएंगे, और ये घातें आपस में क्या हो जाएगी, इक्वल आ जाएगी। ठीक है, इक्वल आ जाएगी, तो ये हो जाएगा एक बट्टा दो। इसका फाइनल आंसर यही है बच्चों।
जब घातें समान हो तो घातें क्या होती, कॉमन निकल के आ जाती है, ठीक है। एक बटा दो और एक बटा दो है तो एक बटा दो हम कॉमन निकाल लिया था। जैसे उसी प्रकार जब आधार समान था तो आधार हमने यहाँ पर कॉमन निकाल लिया था, ठीक है। ये रूल्स होता है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसका लास्ट क्वेश्चन क्या है वो बता देता हूँ मैं, ठीक है। क्या है क्वेश्चन आपका, ग्यारह बट्टा ग्यारह तो एक है, उसकी घात कितनी है एक बट्टा दो और यहाँ पर एक बट्टा चार, ठीक है। अब यहाँ पर भी वही कंडीशन आएगी, देखो देखो भाग में घातें आपकी क्या होगी, माइनस होगी, ठीक है। तो यहाँ पर कॉमन आपका ग्यारह निकल के आ जाएगा और घातें क्या होगी, घट जाएगी ये, ठीक है। उसी प्रकार सोल्व कर लो इसको, देखो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो तो नीचे का नीचे हो जाएगा आठ और क्रॉस में चार एकम चार, फिर माइनस और दो एकम दो, तो यहाँ पर आपका फाइनल आंसर क्या आएगा बच्चों, ऊपर आ जाएगा आपका दो और नीचे आठ और यहाँ पर ग्यारह, फिर कट जाएगा दो एकम दो, दो चौक आठ, ठीक है। तो आपका फाइनल आंसर हो जाएगा बच्चों यहाँ पर ग्यारह की घात कितनी हो जाएगी, एक बटा चार। यही आपका क्या है फाइनल आंसर है बच्चों, यहाँ पर देख लीजिए, ठीक है। जो क्वेश्चन मैंने करवाए बच्चों, अगर यही चैप्टर फर्स्ट में से हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ यही क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है। मैं फिर बोल रहा हूँ यही क्वेश्चन आएंगे आपके चैप्टर फर्स्ट से, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम सेकंड चैप्टर यहाँ पर करेंगे, लेकिन चैप्टर फर्स्ट में से गारंटी बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट यही क्वेश्चन आने वाले हैं, त्रैमासिक परीक्षा में यही क्वेश्चन बैठेंगे आपके, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच बच्चों।